Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम निधि है। दोस्तों, रक्षा का क्षेत्र हो, ऊर्जा का क्षेत्र हो, भारत दिन प्रतिदिन नई ऊंचाइयों को, नई उपलब्धियों को हासिल कर रहा है। भारत पूरी तरह पूरी तरह से इन सभी क्षेत्रों में आत्मनिर्भर बनना चाहता है, सेल्फ रिलायंट बनना चाहता है। इसी कड़ी में एक और उपलब्धि हमने हासिल कर ली है जब DRDO ने लॉन्च किया Ugram को। Ugram रिकॉर्ड 100 दिन में बनी स्वदेशी राइफल है जो कि भारतीय सेना को दी जाएगी। क्या है इस राइफल की मुख्य विशेषताएं, क्या किस किस ने मिलकर इसको डेवलप किया है, इन सब चीज़ों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। शुरुआत करते हैं with the news. DRDO unveils new 7.62 mm assault rifle Ugram made in record 100 days. Record 100 days में इसका निर्माण किया गया है। क्या है इसके सेलिएंट फीचर्स, इन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं। So in a major boost to the Make in India initiative, DRDO, Defense Research and Development Organisation ने लॉन्च किया assault rifle जिसका नाम दिया, जिसको नाम दिया गया है Ugram. Ugram का मतलब होता है फिरोशियस। ये फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है and it is 7.62 by 51 mm calibre rifle. इसको डेवलप किया गया है jointly by the Armament Research and Development Establishment ARDE और हैदराबाद बेस्ड एक प्राइवेट फर्म के द्वारा। ये जो, जो assault rifle है ये आती है 20 राउंड मैगजीन के साथ और ये दोनों ही मोड्स, फायरिंग मोड्स यानी single and full auto firing modes को भी ऑफर करती है। ARD ने कोलैबोरेशन में with the members of the private firms इसको डेवलप किया है, इस Ugram राइफल को डेवलप किया है रिकॉर्ड पीरियड ऑफ 100 डेज में। 100 दिन के अंदर अंदर इसको तैयार कर दिया गया है and it was brought to reality. इसके बारे में और ज़्यादा बात करेंगे, इसके सेलिएंट फीचर्स के बारे में बात करेंगे दोस्तों। बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड, ये मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन है। This is my Telegram channel जहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी क्लास की अपडेट शेड्यूल्स पीडीएफ्स के लिए। एन डी लाइव 10 मेरा कोड है जिसके बाद जिसका इस्तेमाल कर कर आप अनलॉक कर सकते हैं एक्सक्लूसिव कंटेंट हमारे प्लेटफॉर्म पर और ऑफलाइन सेंटर्स में। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं तो आपको डिस्काउंट मिलता है 35% तक का आपके सब्सक्रिप्शंस पर, जब आप सब्सक्रिप्शन लेने जाते हैं हमारे सेंटर्स पर। साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में पिन कमेंट में एक काउंसलिंग फॉर्म दिया गया है जिसको आप फिल कर सकते हैं। वहाँ भी आपसे एजुकेटर कोड पूछा जाएगा। Do not forget to use my code so that I get to know about you and I can help you in your preparation. Unacademy offer कर रहा है आपको बहुत सारे कोर्सेज 2025-26 की तैयारी के लिए। These are the courses जहां पर आपको फ्लैट 35% डिस्काउंट मिल रहा है with my code N D live 10। ये कोड लगाना मत भूलिएगा डिस्काउंट के लिए। साथ में अगर आप कोई भी और क्वेरी या जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे सेंटर विजिट कर सकते हैं करोलबाग, या फिर इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। वहीं मुखर्जी नगर सेंटर में भी हम ये कोर्सेज लेकर आए हैं आपकी 2025-26 की तैयारी के लिए। 35% का फ्लैट डिस्काउंट आपको मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको कोड यूज़ करना है एन डी लाइव 10। दोस्तों इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या फिर सेंटर विजिट कर सकते हैं अपने किसी भी डाउट या कन्फ्यूजन के लिए। साथ ही एक सेंटर हमने स्टार्ट कर दिया है प्रयागराज, इलाहाबाद या यूपी में भी, यूपी के प्रयागराज में बेसिकली, जहाँ पर ना केवल आपको फाउंडेशन कोर्स मिल रहा है प्लस सब्सक्रिप्शन के साथ बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस पर आपको क्रैश कोर्स भी मिल रहा है प्रीलिम्स के लिए, और यूपी पीसीएस के एस्पिरेंट्स के लिए भी यहाँ पर एक फाउंडेशन बैच हम लेकर आए हैं। यहाँ मैं आपको बता दूं दोस्तों कि क्योंकि ये इस सेंटर का पहले कोर्सेज होंगे, इंट्रोडक्टरी कोर्सेज होंगे, तो आपको यहाँ पर 40% तक का डिस्काउंट मिलेगा, लेकिन कोड आपको यूज़ करना है एन डी लाइव टेन। कोई और जानकारी के लिए आप सेंटर विजिट कर सकते हैं सिविल लाइंस में, या फिर इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। साथ ही जो दिल्ली में रहने वाले एस्पिरेंट्स हैं वो बिल्कुल ना घबराएं, 2024 की तैयारी को लेकर हम ले आए हैं आपके लिए C SAT crash course and prelims crash course, जो कि मंथ एंड में शुरू हो जाएंगे। N D live ten code use करना है, पूसा रोड करोल बाग आपको चले जाना है और एनरोल करना है इन कोर्स के लिए, सो that आपकी प्रीलिम्स की तैयारी में कोई कमी ना रहे। चलिए Ugram के स्पेसिफिक्स देख लेते हैं। तो ये जो राइफल है इसको डिज़ाइन किया गया है ताकि जो भी हमारी ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट्स हैं हमारे इंडियन आर्म्ड फोर्स की, पैरामिलिट्री फोर्सेस की या फिर स्टेट पुलिस फोर्सेस की, उनको मीट किया जा सके, उनकी ज़रूरतों को पूरा किया जा सके। नाउ इसमें क्या क्या खासियत है। Ugram एक state of art assault rifle है of 7.62 by 51 mm calibre, ये कैलिबर की assault rifle है ये। इसको भारत में ही डिज़ाइन, डेवलप और मैन्युफैक्चर किया गया है DRDO के द्वारा in collaboration with the private firm. तो सबसे बड़ी खासियत तो यही है कि indigenously design, developed and manufactured है in a record 100 days time, जो कि अगेन एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। इसका इफेक्टिव रेंज जो होगा 500 मीटर है। ये 4 किलो से कम वजन की है और राइफल में 20 राउंड मैगजीन्स हैं जो कि सिंगल और फुल ऑटो मोड पर काम कर सकती हैं। इसका कॉन्फ़िगरेशन बेस्ड है on the latest A K and A R types rifle या कार्बाइन। ठीक है, अगर हम इसकी इंपॉर्टेंस की बात करें, आज की जो सिक्योरिटी लैंडस्केप है, तो ये जो ये जो राइफल है ये first of its kind weapon है जो कि बनाया गया है इंटेंसिव डेवलपमेंट के बाद, you know adhering to the general staff qualitative requirements की जो जो भी उनकी गाइडलाइंस थी, आउटलाइन जो की गई थी Indian Army के द्वारा फॉर assault rifle, उन उन रिक्वायरमेंट्स को ध्यान में रखते हुए उसको डेवलप किया गया है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि फ़िलहाल एक शॉर्टफॉल हो गया है असॉल्ट राइफल्स का भारत में, क्योंकि हम जो है वो डिपेंडेंट हैं on Russia. Most of the time Russia से राइफल्स आती हैं और A K two zero three rifles जो हैं उनका उनकी मैन्युफैक्चरिंग भी शुरू नहीं हुई है, उसको प्रॉपर तरीके से प्लान भी नहीं किया गया है रशिया और यूक्रेन वॉर के चलते। तो हमारे यहाँ एक शॉर्टफॉल हो गया था, जिसके बाद Ugram rifle basically emerge as a critical solution in the current security landscape for India.
ना जो लॉन्च हुआ है स्पेसिफिक टाइप के असॉल्ट राइफल का, जिसका कैलिबर 7.62 बाई 51 mm है, ये उस समय पर हुआ है दोस्तों जब डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल टैक ने दिसंबर में नॉट दिया था for a procurement of 70,000 US made S I G SAUR assault rifle जो कि सेम कैलिबर की हैं। मतलब हम बाहर से इनको इंपोर्ट करने के लिए रजामंदी दे रहे हैं, बात चल रही है, डीएसी ने इसको अप्रूवल भी दे दिया था या प्रोक्योरमेंट के लिए नॉट भी दे दिया था। ऐसे में हमने खुद से इस तरह की इस कैलिबर की राइफल को बना लिया है अपने देश में ही। और ये जो राइफल थी आने वाली थी इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए, और ये जो प्रोक्योरमेंट था ये 800 करोड़ रुपए का प्रोक्योरमेंट था इन एडिशन टू 72,000 जो कि 2020 में प्रोक्योर की गई थी, मतलब सत्तर बहत्तर हज़ार दो हज़ार बीस में भी प्रोक्योर की गई थी Indian Army के लिए, ठीक है। नाउ डेवलपमेंट फेज और फ्यूचर प्लान्स के बारे में जब बात की गई तो ए राजू जो डायरेक्टर हैं ए आर डी ए के, उन्होंने अंडरलाइन किया जो भी कंट्रीब्यूशन रहा लैब का in designing the weapon and introduced the concept of development cum production partner D C P P, जो कि एग्जीक्यूट करेंगे इस प्रोजेक्ट को in collaboration with the private firm. तो मतलब ना केवल एक सरकारी फर्म कर रही है, साथ में एक प्राइवेट फर्म के साथ कोलैबोरेट कर कर with this kind of a new concept DCPP इस जो you know rifle है इसको बनाया जाएगा आने वाले समय में। अभी बहुत लिमिटेड बनाई गई हैं ट्रायल्स एटसेट्रा के लिए। अगर ये ट्रायल सक्सेसफुल हो जाते हैं तो फिर ये और बड़ी क्वांटिटी में इनको मैन्युफैक्चर किया जाएगा, बड़े नंबर में इनको मैन्युफैक्चर किया जाएगा, ठीक है। राजू ने यहाँ पर हाईलाइट किया जो भी इंटरनल ट्रायल्स हैं इस कॉम्प्रहेंसिव मतलब जो भी होने वाले हैं, ताकि इसको कॉम्प्रहेंसिवली टेस्ट किया जा सके वेरियस एस्पेक्ट्स को इस वेपन के before initiating the user trials. और यूजर ट्रायल्स के लिए बोर्ड ऑफ ऑफिसर्स जो कि Indian Army को रिप्रेजेंट करते हैं उनको तैयार किया गया है कि वो एक एग्जॉस्टिव यूजर ट्रायल कंडक्ट करें डाइवर्स एनवायरमेंटल कंडीशंस में, अलग अलग एनवायरमेंटल कंडीशंस में, जिसमें हाई ऑल्टीट्यूड टेरेन्स हो या डेजर्ट हो इन दी कमिंग मंथ्स। तो इसका यूजर ट्रायल भी किया जाएगा, मतलब एग्जॉस्टिव ट्रायल्स किए जाएंगे, जिसके बाद इसकी फुल फ्लेजेड मैन्युफैक्चरिंग पर काम किया जाएगा। So this is about Ugram दोस्तों। I hope ये एक प्राउड फीलिंग है हम सभी के लिए। चलिए अब बात करते हैं आपकी तैयारी की। तो अगर आप तैयार हैं यूपीएससी पहले अटेम्प्ट में निकालने के लिए तो आपको अटेंड करनी होगी एक एक्सक्लूसिव फ्री वर्कशॉप हमारे भारत के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। ये सभी टीचर्स आपसे मिलने आने वाले हैं, सभी एजुकेटर आपसे मिलने आने वाले हैं करोल बाग में चौदह जनवरी को तीन बजे से पाँच बजे तक। अगर आप रजिस्टर करना चाहते हैं तो आपको इस क्यू आर कोड को स्कैन करना होगा और आप रजिस्टर कर सकते हैं खुद को इस फ्री वर्कशॉप के लिए। इसके अलावा हमारे सेंटर्स पर आप जाकर विजिट कर सकते हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स आपको यहाँ मिलेंगे। कोड आपको यूज़ करना है एन डी लाइव टेन दोस्तों और फ्री डेमो क्लासेस। इसके अलावा ये सारी फैसिलिटीज़ भी आपको हमारे ऑफलाइन सेंटर्स पर मिल जाती हैं। So that will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest updates. Thank you so much. God bless. Take care. Bye bye.